Hello guys welcome back to another videos and I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप मुझे बताइए कि आपको हमारी ये न्यू NEXON लग कैसी रही है। मैं आपको इसका थोड़ा एक्सटीरियर लुक दिखा रहा हूँ, आप मुझे बताइए प्लीज़ कमेंट बताइए कि आपको ये हमारी नई NEXON कैसी लग रही है। तो गाइज़ आज की वीडियो में बात करने वाले हैं हम इस कार की मॉडिफिकेशंस के बारे में। एज you all know कि ये इसका स्मार्ट प्लस वेरिएंट है, बेस से एक ऊपर वाला वेरिएंट है, तो इसमें बहुत सारी चीज़ें जो नहीं आती हैं एंड बहुत सारा काम इसमें मैंने कराया है। तो आज सब उन मॉडिफिकेशंस के बारे में मैं बात करूंगा, मैंने क्या क्या चीज़ें इसमें मॉडिफाई कराई हैं एंड मुझे क्या क्या प्राइस पड़ा है उन मॉडिफिकेशंस का, ताकि अगर आप में से कोई बेस वेरिएंट या स्मार्ट प्लस वेरिएंट की तरफ जाना चाहता है तो उसको एक आइडिया मिल जाए कि क्या क्या मॉडिफिकेशंस वो अपनी कार में करा सकता है एंड क्या क्या उसकी कॉस्टिंग उसको आएगी। तो गाइज़ I hope ये वीडियोस आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगी एंड आप लोगों को इससे एक आइडिया मिल जाएगा जो भी अगर आप इस कार में मॉडिफिकेशन कराना चाहते हो उसके बारे में। तो गाइज़ सबसे पहले बात करते हैं कार की फ्रंट प्रोफाइल से। तो अगर मैं बात करूँ कार की फ्रंट प्रोफाइल में, मैंने ऐसा कोई चेंजेस नहीं कराए हैं। इसमें आपको एलईडी हेडलैम्प तो मिल जाता है बट फॉग लैम्प इस वेरिएंट में नहीं आता। मैंने अभी तक इसमें फॉग लैम्प इंस्टॉल नहीं कराया बिकॉज जो आफ्टर मार्केट फॉग लैम्प अभी मिल रहे हैं, मैं सोच रहा हूँ कि थोड़े टाइम बाद उसको मैं इंस्टॉल कराऊँ, या तो मुझे कंपनी फिटेड मिल जाए या आफ्टर मार्केट में भी कोई अच्छा ऑप्शन जब तक नहीं मिलेगा तब तक मैं अभी इसमें अपने फॉग लैम्प इंस्टॉल नहीं कराऊंगा। इसके बाद बात करें साइड प्रोफाइल की, तो साइड प्रोफाइल में आ, सबसे पहले अगर आप देख रहे होंगे जो चेंजेस मैंने कराए हैं इस वेरिएंट में आपको व्हील कैप नहीं मिलती, तो ये व्हील कैप आफ्टर मार्केट है। एंड अगर इसके व्हील कैप की प्राइसिंग की बात करूँ तो ये मुझे थाउजेंड अराउंड की पड़ी है। उसके अलावा जो आप ये बीडिंग देख रहे हो, ये क्रोम बीडिंग, ये भी आ, इसमें नहीं आती है, ये क्रोम बीडिंग भी आफ्टर मार्केट कराई गई है। एंड ये मुझे cost I think around seven eight hundred के आसपास पड़ी है। उसके अलावा बात करूँ रूफ रेल्स, तो यार रूफ रेल्स कहीं ना कहीं गाड़ी की लुक इन्हांस करते हैं एंड ये रूफ रेल्स भी आफ्टर मार्केट है बिकॉज इस वेरिएंट में रूफ रेल्स नहीं आती हैं। एंड जो रूफ रेल्स की अगर मैं बात करूँ तो ये पुरानी जो NEXON आती थी ये उसकी रूफ रेल्स है। न्यू NEXON की रूफ रेल भी ऑलमोस्ट सिमिलर डिज़ाइन की है बट थोड़ा सा उसमें मैट कलर यूज़ किया गया है। ये थोड़ा ग्लॉसी कलर है ये पुराने वाले NEXON की, बट ये बुरी नहीं लग रही है, अच्छी लग रही है कार के साथ। तो ये चीज़ें रहीं साइड प्रोफाइल में जो मैंने चेंजेस कराई हैं। अब बात करते हैं कार की रेयर प्रोफाइल की। तो रेयर प्रोफाइल में अगर मैं चेंजेस की बात करूं तो रेयर प्रोफाइल में मैंने एज सच इसमें ऐसा कोई चेंजेस नहीं कराया है, सिर्फ एक बम्पर गार्ड लगाया है पीछे मैंने। ये I know बहुत सारे लोग बोलेंगे यार अलाउ नहीं है, वैसे पर्सनली मैं भी आ, इसको लगाने के फेवर में नहीं था बट मुझे इंसिस्ट किया गया तो मैंने लगा लिया।
आ, तो ये थोड़ा सा बहुत प्रोटेक्शन तो आपको ज़रूर देता है, बल्कि अगर आप ट्रैफिक में चल रहे हो, बाइक्स वगैरह आपके टच नहीं होती हैं तो थोड़ा बहुत प्रोटेक्शन आपको मिल जाती है इससे। उसके अलावा बात करूँ तो शार्क फिन एंटीना इस वेरिएंट में आपको आता ही है। तो बात ये रही सारी आ, इसकी एक्सटीरियर modification की। हाँ बात करें इसकी प्राइसिंग की तो इसका जो प्राइसिंग है वो मुझे टू थाउजेंड अराउंड पड़ा है। तो ये सब रहा इसका एक्सटीरियर modification. अब एक बार मैं आपको इंटीरियर से दिखाता हूँ कि इंटीरियर में मैंने क्या क्या चेंजेस कराए हैं। तो गाइस सबसे पहले आ, मैंने जो चेंजेस कराए हैं इसमें आ, अभी आपको इतना क्लियर पता नहीं चल रहा होगा because ये जो है ना ये फैब्रिक यूज़ किया गया है और मैंने इसको ब्लैक टोन में ही रखा है आ, तो इसलिए इतना ज़्यादा विजिबल आपको नहीं लग रहा। बट अगर आप रियल में इसको फील करके आपको आइडिया मिल जाते हैं यार, अगर आप रियल इसको देखोगे सामने से तो आपको पता चल जाएगा। ये चीज़ फैब्रिक है, ये ब्लैक यूज़ किया गया है इसमें। इसके अलावा अब बात करते हैं इंटीरियर के अंदर से, तो जैसे आप ये देख रहे हो ये हाइड्रो डिपिंग है। आ, उसके अलावा यहाँ पे जैसे टॉप मॉडल में आपको मिलता है फैब्रिक, वही पूरा फैब्रिक यूज़ किया गया है विद ब्राउन स्टिचिंग एंड यही सिमिलर टाइप की ब्राउन स्टिचिंग हमने अपनी सीट कवर्स में भी दी गई है। तो कुछ इस तरीके से लुक इसका निकल के आता है। आ, एक काम करते हैं, अंदर चलते हैं एंड अंदर से ही मैं आपको दिखाता हूँ कि क्लियरली कैसा इंटीरियर में आता है लुक। ओके सो लाइट की वजह से आपको ज़्यादा क्लियर पता नहीं चल रहा होगा, फिर भी मैं आपको पास आके दिखाता हूँ। ये जो पार्ट है ये हाइड्रो डिप है इसमें एंड uh, बात करूँ इस पूरे पार्ट की जो मैंने हाइड्रो डिप कराया है ये मुझे 5000 के राउंड का पड़ा है। एंड ये जो आप देख रहे हो ये same black fabric with brown stitching जो हमने अपने सीट कवर्स में भी यूज़ की है। एंड ये जो पूरे इंटीरियर uh, की कॉस्ट हाइड्रो डिपिंग वाले पार्ट को छोड़ के जो आई है वो five hundred five thousand five hundred something around आई है, जिसमें uh, चारों डोर्स में फैब्रिक यूज़ हुआ है प्लस डैशबोर्ड में यहाँ पे यूज़ हुआ है। तो ये चीज़ है uh, जो मैंने यहाँ पे इंटीरियर मॉडिफाई कराया है। उसके अलावा यहाँ पे आपको स्टीरियो तो मिलता है इस वेरिएंट में, बट इसमें आपको बैक कैमरा नहीं मिलता। अगर आप बैक कैमरा बाहर से इंस्टॉल कराओ, आई पे इंस्टॉल कराओ तो वो आपको अराउंड फाइव सिक्स थाउजेंड का कंपनी दे रही है। बट मैंने इसी में अपना ये कैमरा इंस्टॉल कराया है। बट एक बात बताऊं यार, मैंने जो इंस्टॉल कराया है मुझे इसमें ना इतनी क्लियरिटी नहीं मिल रही है इसकी, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे आप देख सकते हो ये पूरी प्रॉपर क्लैरिटी मुझे नहीं मिलती, बट फिर भी चल जा रहा है काम इससे। एंड ये चीज़ जो मैंने कराई है इसकी जो मुझे कॉस्टिंग आई है वो आई थी अराउंड थ्री थाउजेंड। तो ये मेरा इसी पे वर्क कर रहा है, मेरे इंफॉर्मेटिव इंफोटेनमेंट सिस्टम जो मेरा कंपनी फिटेड आ रहा है उसी में मेरा कैमरा वर्क कर रहा है। इसके अलावा मैनुअल आईआरवीएम इसमें मैंने इंस्टॉल कराए हैं एंड इसकी कॉस्ट मुझे I think six hundred something आई थी। एंड uh, बात करें uh, इस कार में मैंने एम्बिएंट लाइटिंग भी इंस्टॉल कराई है। ये सिक्स पीस वाली एम्बिएंट लाइटिंग है जो मुझे फाइव थाउज़ेंड की कॉस्ट करी है। एंड uh, ये आपका ऐप ओरिएंटेड भी है, आप ऐप से भी इसको यूज़ कर सकते हो। एंड प्लस इसके लिए एक बटन भी यहाँ पे दिया गया है जिससे आप चेंजेस कर सकते हो। तो ये रहा सारा इंटीरियर का। इसके अलावा जी एफ एक्स के मैट हैं इसमें। एंड इसके अलावा इसमें आ, आ, मैंने फ्लोरिंग भी करा रखी है। एंड मैट की कॉस्ट का बताऊं तो मैट मुझे कॉस्ट करे थे twenty eight hundred and flooring जो मुझे कॉस्ट करी थी वो भी मुझे twenty five twenty six hundred के अराउंड कॉस्ट करी थी। बात करते हैं सीट कवर की। सीट कवर आप देख रहे हो, फिटिंग ठीक है, बट इस पार्ट से मैं ज़्यादा सेटिस्फाई नहीं हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा ये वाले पार्ट में इन्होंने गलत किया हुआ है, थाई सपोर्ट प्रॉपर नहीं दिया हुआ है। यहाँ पे एक्स्ट्रा फॉर्म पैडिंग लगनी चाहिए थी, उसके बाद अच्छी फिटिंग आती। बट जो ये मुझे सीट कवर कॉस्ट करे हैं ये करे हैं सेवन थाउजेंड के। इसमें अब जो आ रहा है जैसे कि सिक्स एयर बैग के साथ ये कार आ रही है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि एयर बैग के लिए इन्होंने क्या किया है। देखो दो ऑप्शन आपको मिलेंगे, या तो आप एयर बैग वाले पोर्शन पे वेलक्रो का यूज़ कर सकते हो, या तो आप उसमें एक अलग फैब्रिक लगेगा। ये बहुत पतला फैब्रिक है और बहुत हल्की स्टिचिंग की गई है यहाँ पे, और ये इतना पतला है ना कि सीट कवर चढ़ाते समय ही एक बार फट गया था। तो जब भी कभी होता है, वैसे तो टेस्टेड नहीं है यार, मैं बोल नहीं सकता इसके बारे में, बट फिर भी आपका एयर बैग आसानी से खुल सकता है। यहाँ पे ये ज़्यादा एयर बैग खुलने के टाइम पे ये ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। तो इसमें एक, एक ये ऑप्शन आता है, एक आप वेलक्रो के थ्रू कर सकते हो जिसमें आपका वेलक्रो लग जाएगा और ये चीज़ आपकी वहाँ पेस्ट हो जाएगी। तो जैसे ही कुछ होगा तो आप उसको निकाल भी सकते हो एंड जब भी कभी एयर बैग ओपन होना होगा तो वो अपने आप वेलक्रो उसका खुल जाएगा। तो दो ऑप्शंस आपको मिलेंगे सीट कवर्स में, जो आपको एयर बैग के लिए जो ऑप्शन आपको मिल रहे हैं। उसके अलावा इंटीरियर में और कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं। तो ए, हाँ, एक और चीज़ है जो मैं बनाना भूल गया आपको, वो है आ, मैंने इसमें आर्म रेस्ट इंस्टॉल कराया है। एंड ये आर्म रेस्ट का क्या है, मुझे सिक्स हंड्रेड का कॉस्ट किया है एंड इट्स अ जुगाड़ यार टाइप। यहाँ पे स्क्रू लग जाते हैं एंड उसके बाद ये हो जाता है। उसके बाद आप इसमें चाहो तो इसमें आप मैग्नेट इंस्टॉल करा सकते हो, तो उससे प्रॉपर फील देगा आपको एंड बंद करने में प्रॉपर फील आएगा। बट अभी इसमें मैंने मैग्नेट इंस्टॉल नहीं किया है, तो ये इस तरह से वर्क करा। बट मैं इसमें जल्दी मैग्नेट इंस्टॉल कर दूंगा। अगर यार मैं पूरा चेंज कराता कंसोल तो वो मुझे फिफ्टीन थाउजेंड अराउंड पड़ रहा था, जो कि काफ़ी ज़्यादा था मुझे लग रहा है। एंड इस सिक्स हंड्रेड में मेरा काम चल गया था, तो ये चीज़ मैंने इसमें कराई है। अभी मैंने इसमें पार्शल ट्रे इंस्टॉल नहीं कराई। पार्शल ट्रे आपका इस वेरिएंट में नहीं आती और अभी आफ्टर मार्केट पार्सल ट्रे मिल भी नहीं रही है इसकी, तो एक ये चीज़ मेरी रह गई है। इसके अलावा बाकी यही चीज़ें मॉडिफिकेशन इसमें कराई गई हैं। एंड इस मॉडिफिकेशन टोटल मॉडिफिकेशन की कॉस्ट करूं तो टोटल मॉडिफिकेशन मुझे around thirty to forty thousand की पड़ी है यार। तो अगर आप लोग भी बेस वेरिएंट या स्मार्ट प्लस वेरिएंट लेने की सोच रहे हो specially smart plus because base variant में आपको बहुत सारी और भी चीज़ें नहीं मिलती, जैसे आपको पावर डोर्स नहीं मिल जाते पावर विंडोज़ नहीं मिल जाती सॉरी एंड आपको एडजस्टेबल ओ नहीं मिल जाते बट इस वेरिएंट में आपको मिल जाते हैं तो उसकी कॉस्टिंग आप अलग से जोड़ लो। तो इस वेरिएंट में वो सब चीज़ें मिल रही है। इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको बेस वेरिएंट में नहीं मिलता, इसमें मिल जाता है। फोर स्पीकर के साथ ये इंफोटेनमेंट सिस्टम आता है एंड I must say कि जो साउंड क्वालिटी है इनके स्पीकर्स की वो डिसेंट है। I am happy with it मैं ज़्यादा इतना लाउड म्यूजिक वैसे सुनता नहीं हूँ, पर जो भी साउंड क्वालिटी आ रही है इससे वो मुझे मेरे लिए सफिशिएंट है एंड काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी आ रही है इसकी। तो ये सब चीज़ें यार अगर आपको लग रहा है कि ये सब कराने के बाद ये गाड़ी वर्थ it है लेना तो आप इस तरफ जा सकते हो। बस इसमें जो मुझे एक ड्रॉबैक लगता है कि यार फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन उन्होंने दे रखा है, इसको सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन देना चाहिए था। बस एक ये कमी मुझे लगती है। अदरवाइज़ आप अगर आपको लगता है कि हाँ यार आ, मेरे को ये कार इतने की पड़ रही है और इतना एक्सपेंस करने के बाद मेरे लिए कार अच्छी बन जाएगी, तो आप डेफिनेटली इस कार की तरफ जा सकते हो। तो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही हो और आपका काफ़ी हेल्प मिली हो इस वीडियो से, अगर आप लोग भी मॉडिफिकेशन कराना चाहते हो अपनी कार में। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको मॉडिफिकेशन लग कैसा रहा है। तो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।